नमस्कार दोस्तों, B K Education में आपका स्वागत है। Good morning to all of you. चलिए तो क्लास को आज हम लोग देखते हैं। तो आज से भैया सभी क्लासेस आपको प्रॉपरली मिलेंगी, ठीक है। एक्चुअली लैपटॉप की वजह से प्रॉब्लम हो रहा था तो रिकॉर्डिंग नहीं हो पा रही थी, तो आज से सभी क्लासेस आपको प्रॉपरली मिलेंगी, मिल जाएंगी। मतलब जितना चैप्टर रिमेनिंग है सब हम जल्दी जल्दी आपको वीडियो देकर कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। फिर हम पंद्रह, मतलब आज तो तेरह हो गया, हो सकता है पंद्रह या सोलह फरवरी से, पंद्रह या सोलह फरवरी से जो है आपको हम सॉल्यूशन पेपर, सॉल्यूशन पेपर, ठीक है, सॉल्यूशन पेपर प्लस जो है कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि सभी टॉपिक वाइज होंगे, ठीक है, सब्जेक्ट वाइज एकदम देखेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये हम आपको प्रोवाइड कर देंगे, क्लियर। तो इतना हम आपको जो है प्रोवाइड कर देंगे। तो सभी लोग भैया बहुत ध्यान से पढ़ाई करिए अब, क्योंकि आपका एग्जाम आ गया है। चलिए तो अब हम जल्दी जल्द कंप्लीट करा देंगे, इसकी चिंता ना करें आप लोग, ठीक है। चलिए तो अब हम लोग देखते हैं, ठीक है, आगे हम लोग अब देखते हैं इसको। हाँ, चैप्टर नंबर टेन में हमने क्या करा दिया था इसमें वेस्ट वाटर में, चैप्टर नंबर टेन में हमने ये टेस्टिंग करा दिया है ना, टेस्टिंग पिछली क्लास में करा दिया था। क्लास नंबर जो है आप देखेंगे जो आगे का इसके जो पीछे वाला, तो टेस्टिंग हमने वहां पर कराया था, तो पहले टेस्टिंग ही करा दिया था। आकी चैप्टर हमने वहां पर ये स्टार्टिंग से पूरा नहीं बताया था, ठीक है, क्योंकि मैंने कहा था कि ये नया आपका चैप्टर है जो टेन, ये मैं अलग से पीडीएफ बनाऊंगा अपने अकॉर्डिंग, ठीक है, ताकि वो इजी रहे आपके लिए, ठीक। तो यहाँ पर समझिए चैप्टर नंबर टेन अभी स्टार्ट हो रहा है, बट इसका हम एक पार्ट करा चुके हैं। अब ये पार्ट अगर कराएंगे दोनों मिलकर चैप्टर नंबर टेन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो इसमें देखते हैं कि हमारा चैप्टर जो टेन था वो laying and construction of sewer था, मतलब कि हम जो सीवर लाइन बिछाते हैं उसको कैसे बिछाना है, ये सारी चीजें हम लोग इसमें करते हैं, ठीक है। तो सीवर लाइन बिछाना मतलब लेइंग ऑफ सीवर, तो ये जो है कुछ स्टेप्स में कंप्लीट होते हैं। जैसे सीवर लाइन बिछाने के चरण जो है वो निम्न है, निम्नलिखित है। तो आप लोग भैया इतना समझिए, नोट्स अगर नहीं बना रहे हैं तो कोई इशू नहीं है, आप अपने से भी लिख सकते हैं जितना मैं बता दूंगा, ठीक है। चलिए तो अब हम लोग यहाँ पे ये देखते हैं कि आप लोग देखिए पहला इसमें जो स्टेप्स है वो है सीवर लाइन का सेंटर लाइन डालना। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि सेंटर लाइन डालेंगे। अब ये जितना आप प्रोसेस ये करोगे ना, ये प्रोसेस का पहले से सर्वेक्षण हुआ रहता है। क्या हुआ रहता है, पहले से सर्वेइंग करके लोग इसको डिसाइड कर लेते हैं कि इसका अलाइनमेंट किधर से ये जाएगा, किधर से ये जाएगा रोड, ये हमारा जो पाइप है, पाइपलाइन किधर किधर से बिछेगा, वो सारी चीज पहले से डिसाइड रहती है। आपको मैप मिल जाता है, लेवल मिल जाता है, आप उसके अकॉर्डिंग क्या करते हो, सबसे पहले सेंटर लाइन मार्क कर, मार्क कर लेते हो, जिसको हम लोग बोलते हैं अलाइनमेंट। क्या बोलते हैं, अलाइनमेंट, ठीक है। अलाइनमेंट संरेखण जिसको हिंदी में बोलते हैं। तो संरेखण हम लोग क्या करेंगे, आ, ये हमको पता रहेगा, ठीक है।
ठीक, स, स, ये हम लोग को पता रहता है संरेखण, और उसको हम लोग क्या करते हैं, सेंटर लाइन मार्क करेंगे उसी के आधार पर। सीवर लाइन की ढाल लगाना, तो हम लोग इसको हम एक डिटेल्स में देखेंगे, बट यहाँ पर आपको एक एक पॉइंट वाइज बता दे रहे हैं अभी। तो सीवर की ढाल लगाना, तो ग्रेडियंट हम लोग इसमें लगाएंगे, कैसे लगाएंगे वो हम चीज देखेंगे आगे। सीवर के लिए खाई खोदना मतलब ट्रेंचिंग, कैसे खुदाई करना है, कितना लेना पड़ेगा भाई, जितना दिया रहेगा उससे ज्यादा लेना पड़ेगा, कम लेना पड़ेगा, वो सारी चीज हम बताएंगे। खाइयों की तख्ताबंदी करना, ये भी हम आगे डिस्कस करेंगे। जलग्रस्त खाइयों में पानी निकालना, तो भैया इसमें क्या होता है, इसमें हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे, यहीं पर समझ लेते हैं कि देखिए जो डीवाटरिंग प्रोसेस होता है उसमें क्या होता है कि जब आप खुदाई करते हो तो उसमें पानी अंदर लग जाता है या बारिश हो गई उसकी वजह से, तो हम लोग क्या करते हैं कि आ, कुछ आ, पंप लगाकर क्या करते हैं, कोई पंप लगा देते हैं, कोई भी पंप लगा दीजिए, उसके द्वारा हम लोग पानी बाहर निकाल लेते हैं। क्लियर। खाई में सीवरों को बिछाना, कैसे पाइप बिछाना, स्टेप वाइज हम समझेंगे अभी सब एक एक करके। और सीवर पाइप को जोड़ना, तो ये हमने देखिए जो आप लोग वाटर सप्लाई में, जो वाटर सप्लाई में पाइपलाइन वाले में देखे थे ना, वाटर सप्लाई पाइपलाइन जो था आपका, वहां पे जो ज्वाइंट देखे थे कि ठीक है, पाइप ज्वाइंट, वाटर सप्लाई में जो पाइप ज्वाइंट देखे थे, वही सारा ज्वाइंट यहां पर यूज होगा। ठीक है, वही सारा ज्वाइंट का होगा यहां पर यूज होगा, और दूसरा कोई ज्वाइंट यहां पर यूज नहीं होगा, परेशान नहीं हो। ठीक है, तो उसी से पढ़, एक ही बार पढ़ोगे दोनों में काम करेगा। क्लियर। उप सीवरों के संगम बनाना, तो भैया ये कनेक्शन क्या होता है कि जहां जहां मैनहोल होंगे, मान लो एक मैनहोल से दो मैनहोल, तो यहाँ पे पाइपलाइन ऐसे हमने डाल दिया है। अब ये मैनहोल से क्या करोगे, यहाँ से ब्रांच सीवर कोई आ रही है, इस ब्रांच सीवर को क्या करना पड़ेगा हमको, इससे कनेक्ट करना पड़ेगा। बहुत हम शॉर्ट में, बहुत संक्षिप्त में जल्दी जल्दी सब कंप्लीट करेंगे और ये समझ में आ जाएगा। अब जितना टॉपिक में हमें लगता है जितना बचा हुआ है सब थ्योरी ही है, ठीक है, कॉन्सेप्ट सब खत्म हो चुका है। चलिए सीवर लाइन का हम लोग फिर टेस्टिंग करेंगे, तो टेस्टिंग तो मैंने बता दिया है पिछली वीडियो में, अगर ना देखे हो तो देख लीजिएगा। खाइयों को पाटना, फिर हम लोग खाई को पाटेंगे। चलिए फिर अब हम लोग जो है इसमें एक देख लेते हैं कि ठीक है, इसमें हम लोग जो है देख लेते हैं आगे एक एक स्टेप करके। ठीक, चलिए तो हम लोग यहाँ पे देखते हैं हमारा जो है सीवर लाइन डालना। ठीक है, क्या क्या है, सीवर लाइन डालना, तो इसको समझते हैं, इसको समझते हैं। ठीक है, चलिए सीवर लाइन डालना। ठीक है, सीवर लाइन डालना जो है कैसे सीवर लाइन की जो है सेंटर सेंटर लाइन कैसे डालेंगे सीवर लाइन का, ठीक है, उसको देखिए इसमें पूरा स्टेप्स एक एक करके बताया गया। देखिए तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले जो है जो एल सेक्शन बना रहा था, एल सेक्शन क्या होता है कि मान लीजिए इस तरह से यहाँ पे सीवर लाइन बिछानी है, टॉप व्यू है, ठीक है। अगर इसका अगर हम लोग साइड व्यू देखें, इसका side oh sorry cross section view देखें तो कुछ इस तरह से दिखेगा। मान लो कोई यहाँ पे सीवर ऐसे बिछानी है, डालनी है, और इसका इस तरह से व्यू दिखेगा। क्लियर, इस तरह से दिखेगा हमको। तो ये क्रॉस सेक्शन हो गया, ये ऊपर से हो गया। तो जो साइड से इनको देखोगे, जब ऐसे साइड से देखोगे तो इनका हमको क्या पता चलेगा, ऐसे लेवल पता चलेगा कितने लेवल पे यहाँ पर लेवल क्या है। ठीक है।
और इस लेवल से हम लोग फिर इस पे काम करेंगे। तो यहाँ पर कितनी खुदाई करनी है, क्या करना है, वो हम यहाँ पर डिसाइड कर लेते हैं। तो ये एल सेक्शन ऐसे बनता है और ये एल सेक्शन ही हम लोग जो हमें मिला रहेगा उस एल सेक्शन के अनुसार हम लोग क्या करेंगे, प्रस्तावित सीवर लाइन की मध्य रेखा को भूमि पर चिन्हित किया जाता है। समझ रहे, जो हम लोग सीवर लाइन प्रस्तावित पहले से उनको क्या करते हैं, उनके जो रेखाएं होती हैं उनको भूमि पर हम लोग चिन्हित करते हैं। और कैसे चिन्हित करेंगे वो आगे के स्टेप में बताएंगे आपको, ठीक है। यह कार्य नीचे से शुरू करके ऊपर की ओर ले जाया जाता है। नीचे से शुरू करके ऊपर की ओर ले जाने का यहाँ पे अर्थ ये है कि जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे अप अप स्ट्रीम है, मतलब अप की तरफ है और इधर डाउन है, ठीक है, डाउन है, क्लियर। अब कोई पाइपलाइन आप यहाँ पे डाल रहे हो सीवर, सॉरी ये तो गलत हो गया, ठीक है, कोई पाइपलाइन आप डाल रहे हो, ठीक है, मान लीजिए आपने कोई पाइपलाइन ऐसे डाला, ठीक, ऐसे। अब क्या किया कि यहां पर ऊंचाई थी, यहां से जैसे जैसे आगे पाइपलाइन बढ़ी वैसे क्या हुआ, डाउन होते चला जा रहा है, ठीक है। तो इधर अप है ऊपर की तरफ, इधर डाउन हो रहा है नीचे की तरफ। तो जब हम लोग खुदाई करेंगे और पाइपलाइन बिछाएंगे तो ये पाइपलाइन हम नीचे की तरफ से स्टार्ट करेंगे, समझ रहे हो, इधर से स्टार्ट करेंगे, नीचे की तरफ से स्टार्ट करेंगे। कहेंगे सर ऐसा क्यों? देखो जो हम लोग पाइप कनेक्ट करते हैं जब, तो पाइप में क्या होता है, ऐसे ज्वाइंट बनता है, ठीक है, जगह जगह पर ज्वाइंट बनता है। ध्यान से समझते रहिए, यहीं से अगर क्लियर हो गया ना तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अब ज्वाइंट जो बनेगा ना भैया, तो ये जो पाइप होगी ये पतला वाला पार्ट इसमें रहता है, ये मोटा वाला पार्ट इसमें रहता है, ठीक है, फिर आगे पतला वाला पार्ट रहेगा, फिर मोटा वाला पार्ट रहेगा, तो इसमें क्या होगा, आपस में ये अटैच हो जाते हैं। यदि ये मोटा वाला पार्ट ऐसे रहेगा, पतला वाला पानी फिर इधर का लीकेज होने लगेगा, ये सारी चीजें होने लगती है। इसके वजह से हम लोग नीचे से ऊपर की तरफ बिछाते हैं, क्लियर। अब आगे के स्टेप देखेंगे। थियोडोलाइट और जरीब की सहायता से 10 से 15 मीटर की दूरी पर लकड़ी की चौकोर खूंटियां संरेखण पर गाड़ दी जाती है। तो संरेखण पहले से डिसाइड किया गया है कि इस तरफ से हमारा मान लो लेके जाना है, और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, 10-10 मीटर पे यहाँ पर खूंटी गाड़ देंगे। क्या करेंगे, 10-10 मीटर पे या 15-15 मीटर पे खूंटी गाड़ देंगे, और जहां पे टर्निंग वगैरह रहेगा वहां पर पास पास थोड़ा खूंटियां गाड़ेंगे, क्लियर। वहां पर क्या करेंगे, पास पास थोड़ा खूंटी,
जब खूंटियां जो है हम लोग पास पास गाड़ देंगे तब फिर इसको जो है हम लोग क्या करेंगे कि इधर से आ, चूने वगैरह गिरा कर इस तरह से पूरा और एक मार्क हो जाएगा। और वहां पे यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, ऐसे जैसे ये मार्क पूरा ऐसे ऐसे हो जाएगा, उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे कि इस पर खुदाई का कार्य शुरू कर देंगे। और कितनी चौड़ाई का खुदाई करना है ये हम डिसाइड हमारा पाइप पर होगा, कितनी हम लोग डाया का पाइप डाल रहे हैं वो हम खुदाई करते, अभी जो खुदाई वाला स्टेप बताएंगे वहां बता देंगे कितना हमको लेना है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग यहाँ पर देखते हैं अब इसमें स्टेप्स जो है इसके, तो इसकी जो है केंद्र रेखा पर सर्वप्रथम प्रवेश छिद्रों मैनहोल्स की स्थिति लगाई जाती है। तो जहां पर इसकी स्टार्टिंग होगी, ठीक है, जहाँ से स्टार्टिंग होगी तो उसमें पहले से मेंशन रहेगा कि हाँ ये प्रवेश जो हमारा छिद्र है जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ पर मैनहोल हम ज़रूर लगाएँगे। वो स्थित दर्शाई हो गई होती है, उससे हम लोग क्या करते हैं, उसकी खुदाई अलग से कर लेंगे। इनकी आपसी दूरी शुद्धता व जाँच करनी चाहिए। तो अगर एक यहाँ पे मैनहोल लगा हुआ है, मान लें मैनहोल नंबर वन, दूसरा यहाँ पे लगा रहे हैं लगा रहे हैं तो दूसरे और पहले की हम लोग क्या करते हैं, कितनी शुद्धता से जाँच करेंगे, इसलिए कम ज़्यादा हो जाएगा तो पाइप जो एडजस्ट करोगे ना फिर वो कम ज़्यादा होने लगेगा यहाँ पर, ठीक है। एकदम शुद्धता से काम करेंगे ताकि जो है आगे पीछे पाइप कहीं होना, ठीक है। इस सीवर कार पर नियंत्रण बना रहेगा तो तभी नियंत्रण बना रहेगा, अगर आगे पीछे हो गया तो फिर गड़बड़ सब काम। सीवर खुदाई का कार्य प्रवेश छिद्र मतलब मैनहोल टू मैनहोल किया जाता है, तो एक मैनहोल से दूसरे मैनहोल के बीच क्या किया जाता है, ये कार्य किया जाता है, ठीक। ऐसा नहीं है कि पूरी सीवर लाइन खुदाई करके और सीवर लाइन बिछाने लगे, ऐसा नहीं किया जाता है। जैसे एक मैनहोल यहाँ पर है और दूसरा मैनहोल यहाँ पे मान लीजिए दस मीटर पे, ठीक है, तो हम लोग एक मैनहोल से दूसरे मैनहोल पे काम करेंगे। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं हम लोग यहाँ पर आगे समझते हैं कि यहाँ पर आगे के लिए, चलिए आगे की स्टेप देख लीजिए। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो है खाई की चौड़ाई हम लोग कितना लेंगे, 1.2 मीटर गहरी खाई के लिए, ठीक है। अगर गहरी खाई हमारी 1.2 मीटर, मतलब खाई की चौड़ाई कितना लेंगे कि 1.2 मीटर गहरी खाई के लिए पाइप का बाहरी व्यास कितना होगा, प्लस थर्टी का सेंटीमीटर तथा इससे अधिक गहराई। तो भैया देखो डाया है, जितनी गहराई होगी क्या उतनी ही चौड़ाई होगी? जी होगी। क्यों? क्योंकि ये डाया हमारा भैया डी है, तो ये डी होगा तो ये भी डी ही तो होगा, तो जितनी गहराई होगी उतनी चौड़ाई होगी। तो मान लेते हैं कि हमारी गहराई 1.2 मीटर है, ठीक है, तो डाया तो हो सकता है यहाँ पर भी 1.2 मीटर होगा, क्लियर। और इसमें क्या कह रहा है कि जो पाइप का बाहरी व्यास है आ, उसमें प्लस थर्टी सेंटीमीटर, ठीक है, क्लियर, प्लस थर्टी सेंटीमीटर, और यदि इससे अधिक गहराई है 1.25 मीटर से अधिक गहराई है तो हम लोग क्या करेंगे, प्लस फोर्टी सेंटीमीटर बढ़ा लेंगे। इसका मतलब आपने आ, सम, आप समझिए, इनका कहने का यह मतलब है कि हम लोग थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेंगे। भाई आप कहेंगे सर ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, एक्स्ट्रा क्यों लेंगे? देखिए एक्स्ट्रा लेने का पर्पज ये है कि मान लीजिए इसका डाया कितना है, 1.20 मीटर है, ठीक, पाइप का, ये पाइप हो गई हमारा, ठीक है। यदि हम इतना खुदाई करते हैं तो भैया उसके अंदर घुसकर कैसे पाइप को बिछाएँगे, नहीं बिछा पाएँगे। इसके लिए क्या कर रहा है, अगर 1.2 मीटर तक के लिए है गहराई तो हम लोग प्लस थर्टी ऐड कर लेंगे, ठीक है, पॉइंट पॉइंट प्लस थर्टी, तो 1.50 मीटर की हम लोग क्या करेंगे, खुदाई करेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर इतना खुदाई करेंगे। अब चौड़ाई गहराई यहाँ बराबर है, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। अब गहराई हम लोग, गहराई तो हम उतने खुदाई करेंगे जितना पाइप डालना है, लेकिन चौड़ाई हम लोग क्या करेंगे, बढ़ा लेंगे 1.2 प्लस ज़ीरो पॉइंट थ्री, ठीक है। गहराई तो इसकी अगर देखो तो ये 1.20 मीटर तो है ही है। समझ गए सभी लोग कैसे इसको करना है। यदि यही हमको गहराई 1.20 मीटर से अधिक है, अधिक अगर होगी, मान लो बड़ी पाइप और, और डाया की पाइप यूज करो तो वहां 40 ले लोगे, ठीक है, प्लस 40 करके उतनी हम लोग चौड़ाई की खुदाई करेंगे। परंतु यह चौड़ाई 75 सेंटीमीटर से कम नहीं रखी जाती है, तो हम लोग 75 चाहे पतली ही पाइप क्यों ना डालें, हम लोग एटलीस्ट 75 सेंटीमीटर की चौड़ाई जरूर खुदाई करेंगे। समझ गए? तो ये था इसका कंडीशन, कैसे खुदाई हम लोग कितनी चौड़ाई करते हैं, ठीक है। तो पहला स्टेप देखिए, ये तो जो कोई जरूरी नहीं है कि सभी स्टेप एक साथ ही आ जाए, या हो सकता है कोई एक स्टेप दे देगा कि हाँ कैसे इसका सेंटर लाइन डालना है, कैसे अलाइनमेंट करना है, कैसे ग्रेडियंट डालना है, ये अलग अलग क्वेश्चन भी आ सकता है, ठीक है। तो ये कोई जरूरी नहीं है कि क्वेश्चन जो है एक साथ ही सब पूछे, ठीक है। चलिए आगे की हम लोग यहाँ पे बात करें हैं करते हैं तो सीवर लाइन की अनुलंब ढाल लगाना, सेटिंग आउट ऑफ ग्रेडियंट, तो इसको बहुत बारीकी से समझेंगे आप लोग, ठीक है। इसको क्या करेंगे, बहुत बारीकी से समझेंगे। चलिए अब यही ये ज्यादातर हमको लगता है ये क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, क्योंकि इसमें कुछ कॉन्सेप्ट है। देखिए बेंचमार्क स्थापित करना, तो ये हमारे दो स्टेप्स में पूरे होंगे, पहला और बी, ठीक है। ए और बी में दो स्टेप पूरे होंगे, तो एक था बेंचमार्क स्थापित करना, दूसरा है सीवर की ढाल लगाना, दो स्टेप्स में कंप्लीट होंगे पूरा सेटिंग आउट ऑफ ग्रेडियंट, ठीक है। सीवर लाइन की ढाल लगाने के लिए हम लोग जीटीएस बेंचमार्क की सहायता से सीवर के संरेखण के साथ साथ 200 से 500 मीटर की दूरी पर पक्के स्थलों पर स्थायी बेंचमार्क लेवल उपकरण की सहायता से स्थापित किए जाते हैं, ठीक है। अब कहेंगे सर ये जीटीएस क्या है, तो भैया ये great trigonometrical survey of India के द्वारा ये जो है डिसाइड किया जाता है कि कहां से हम लोग डेटम लें, जो लेवल है वो कहां से लें, कितना लें। तो ये हमारा जो इन्होंने डिसाइड किया वो मीन सी लेवल, मतलब समुद्र तल से ऊंचाई जो इनकी है वो इन्होंने मुंबई हाई से कितना, मुंबई हाई से लिया हुआ है, ठीक है। कितना होगा तो शायद इन्होंने 100 लिया हुआ है रेफरेंस के तौर पे, और यहां से ही हम लोग इसको रेफरेंस 100 मानकर हम लोग क्या करते हैं, लेवलिंग कवर करते रहते हैं, ठीक है। ये एक स्टैंडर्ड डेटम है, ये स्टैंडर्ड डेटम है, ये एक अपने जैसे भारत के लिए मान लिया, सब अलग अलग देश अपने के अकॉर्डिंग मानते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग यहाँ से मुंबई आए, पहले कराची से लिया जाता था शायद, अब नहीं ऐसा है, ठीक है। अब ये क्या है कि इस जो बेंचमार्क हम लोग मानते हैं इसके ही सापेक्ष हम लोग क्या करते हैं, ढलान वगैरह पूरा लगाते हैं, ठीक है। इसीलिए जो है हम लोग जगह जगह पर 200 से 500 मीटर दूरी पर हम लोग क्या करेंगे, एक मतलब पक्के जो है पक्के स्थल हम लोग बना बनाएंगे, ठीक है। और स्थायी बेंचमार्क होगा, स्थायी मतलब क्या है कि इसमें हम लोग कंक्रीटिंग वगैरह करके या ब्रिक का पूरा बनाते हैं, ठीक है, ताकि वो जल्दी टूटे ना, उसी से पूरा रेफरेंस लेना है। क्लियर, समझ में आया? चलिए आगे की हम लोग अगर बात करते हैं सीवर की ढाल लगाना, तो भैया सीवर की ढाल कैसे लगाएंगे, आ, इसको देखते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या है कि हमारा जो है सीवर निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण कार्य सीवर को अभिकल्पित ढाल पर बिछाना होता है, समझ रहे हो। जो डिजाइंड किया गया है ढलान, उसी पर हम लोग को बिछाना है, ठीक। यही सबसे इंपॉर्टेंट कार्य है। ढाल लगाने के लिए हम लोग साइट रेल और बोनिंग रॉड का प्रयोग किए जाते हैं। कहेंगे सर साइट रेल क्या है भैया? दृश्य पट्टी। बोनिंग रॉड का मतलब है बोनिंग रॉड ही बोला जाता है, ठीक है। तो इसको हम लोग दोनों का यूज करके इसको लगाएंगे। कैसे लगाएंगे वो सारी चीज हम एक बार इसके फिगर के माध्यम से देख लेते हैं, ठीक है। फिर ताकि जो है कोई हम लोग को दिक्कत ना हो, ठीक है। चलिए हम देख लेते हैं इसको। ये फिगर सभी लोग ध्यान से पहले यहाँ पे समझेंगे, ठीक है। ये फिगर दिख रहा होगा आप लोग को, क्लियर, थोड़ा सा कम दिख रहा होगा ना। चलिए तो फिगर तब पर भी समझने की कोशिश करिए। देखिए क्या है, हम यहाँ से हम पेन के माध्यम से बता देंगे आपको कैसे कैसे ये फिगर है। पहले यहाँ समझ लेंगे तो बोनिंग रॉड वो सब समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या है कि ये हमारा खुदाई कर रहा करना है। देखिए ये जो है, ये देख रहे हैं, ये इतना जो है हमने क्या किया, खुदाई कर लिया। देखिए रेड वाला हम यहाँ पे बना रहे हैं जो, उससे देखिए यहाँ से, ठीक है। ये अगर आपको समझ में आया पूरा स्टेप समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये देख रहे हैं, ये हमारा क्या है, गड्ढा खुदाई हम लोग कर रहे हैं यहाँ पर, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। ये भी आगे ऐसे, ये ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। ये देख रहे हो ये। अब ये साइड व्यू से हमने देख रहा है, हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर ऐसे ऐसे साइड से, ठीक है। ये ये पूरा इस तरफ, क्लियर, ये ये ये। अब इसके अंदर जो ब्लैक वाला दिख रहा है, ये पाइप डाल दिए हैं, देखिए समझ रहे हैं, पाइप डाल दिए हैं। अब इनको हम लोग जैसे मान लो खुदाई करना है तो हमने क्या किया, खुदाई कर लिया, ठीक है। अब इनको कैसे पाइप ढाल लगाएंगे और पाइप कैसे इसको बिछाएंगे, तो पाइप बिछाते समय भी हम लोग ये क्या करते हैं, बोनिंग रॉड का इस्तेमाल करते हैं। अब इसमें क्या है ना कि साइडों पर देखो, ये साइडों पर क्या करते हैं हम लोग, कुछ इस तरह से जो है एक पाइप का आधार लगा देते हैं, ठीक है। इस पाइप के आधार पर जो है यहां पर इस तरह से देखिए, ये जो है हमारा एक जो है साइट रेल लगा रहता है। ये देखिए जो ये बीम की तरह दिख रहा है ना, ये बीम की तरह, ये क्या है, साइट रेल है। क्या है, साइट रेल है। अरे भैया रेल की पटरिया वाला जो रेल नहीं होता है वही यहाँ पे रखा गया है। क्लियर, समझ रहे हो कि नहीं? वही यहाँ पे रेल एक तरह से देख रहा है, गर्डर टाइप का रखा हुआ है, ठीक है। उस पे क्या किया जाता है, ये सपोर्ट किया जाता है। ये आपको देख रहे हैं, ये बोनिंग रॉड है, देख रहे हो ये क्या है, बोनिंग रॉड है, ये ये बोनिंग रॉड है टी टाइप का। और इस पे अब कहेंगे सर ऐसा क्यों कर रहे हैं, देखिए ऐसा क्या है कि ये जो हमारा है ना बेंच मार्क की सहायता से इसका लेवल हम लोग पहले से लगा देते हैं, जो साइट रेल का होता है, किस लेवल पे रखना है, एक एक दस दस मीटर पे वो लेवल पे कर देते हैं। मान लीजिए यहाँ पे इनका लेवल सौ रखना है, पहले वाले का सौ रख दिए, अब वो आगे जाके थोड़ा ढलान लेना है तो यहाँ पर हमने क्या किया, 99 रख दिया, ठीक है। एक स्टेप वाइज क्या हुआ, ढलान होता चला जा रहा है, ठीक, या ऊंचाई भी बढ़ सकती है, इस तरह से भी कर सकते हो। अब इसमें क्या है ना कि यहाँ इस लेवल पर हम लोग क्या करेंगे, इसको सेट कर देंगे, और इसको सेट करने के बाद जो रेल है इसमें क्या करेंगे, ये बोनिंग रॉड को अटैच करेंगे।
ठीक है। अब बोनिंग राड यहाँ पे नीचे की तरफ ले आएँगे और इसमें सू लगा होता है। देखिए इसमें क्या है ना, नीचे यहाँ पे सू लगा होता है, ध्यान से समझते रहिए, ये सू लगा होता है और इस सू की सहायता से हम लोग क्या करते हैं, यहाँ नीचे इसको टच कराते हैं। पाइप बिछा देंगे तब पर भी टच कराएँगे और खुदाई करेंगे तब पर भी टच कराएँगे, कितना नीचे तक हमने खुदाई किया है, ठीक है। फिर ये बोनिंग राड निकाल कर फिर इसमें लगाते हैं, फिर ऐसे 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 करते चले जाते हैं, समझ रहे हो सभी लोग। और ये जो लेवल है ना, ये लेवल पे फिक्स होता है कि इस जमीन से इसका लेवल कितना रखना है, उसी आधार पे पूरा वर्क करते हैं, समझ रहे हो। तो ये पूरा स्टेप इसमें कंप्लीट होता है। तो साइड रेल क्या है, जो एक हॉरिजॉन्टली ये मेंबर पूरा होता है, रेल का ही बना होता है। देखिए जो रेल आपकी पटरी होती है ना, पट्टी, उसी का यहाँ पे यूज करते हैं हम लोग, एक तरह से गर्डर टाइप का, ठीक है। और यहाँ पे ये जो हमारा बोनिंग रॉड है, एक रॉड होता है, इस पे अटैच होता है, ठीक है, आकार का, क्लियर। तो बोनिंग रॉड क्या है, कैसे इसको कर रहे हैं, और इनका ये देखिए ये, ये ट्रंच खुदाई की हुई है, जो ट्रंच है आपको देख रहे हैं हमारा कर्सर इधर जा रहा है, तो ये ट्रंच की खुदाई हम लोग इसमें पूरी लंबाई में करते हैं, समझ गए। तो ये फिगर यदि आप लोग समझ गए होंगे तो हम लोग आगे चलते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि ये दृश्य पट्टी आखिर है क्या, क्लियर। देखते हैं तो दृश्य पट्टी के बारे में यहाँ पर समझते हैं। तो यह लकड़ी अथवा एल्युमिनियम की आयता आयताकार खंड लंबी पट्टी होती है, समझ रहे हो। लकड़ी की भी ये हो सकती है दृश्य पट्टी, एल्युमिनियम की हो सकती है, या फिर लोहे की उधर इस तरह से भी हो सकती है, ठीक है। जैसा कि आप लोग देखे होंगे रेल, ठीक उस तरह से ही रहता है। इन पट्टियों के सिरे के नीचे उदग्र खंभे मतलब अपराइट देकर इनको सीवर खाई के ठीक ऊपर क्षैतिज स्थिति में स्थापित कर लिया जाता है। तो आप लोग देख रहे हो, आ, इसको हम एक बार रफ कर देते हैं, ठीक है, इसलिए कि यहाँ पे बहुत ज्यादा क्लीनिंग नहीं है, ठीक है। चलिए हमने इसको रफ कर दिया, ठीक। अब इसमें समझते हैं, देखिए ये कह रहे हैं कि खाई के ठीक ऊपर क्षैतिज स्थित, ये आपको क्षैतिज स्थित दोनों में दिख रहा है, इसमें भी क्षैतिज स्थित, इसमें भी क्षैतिज स्थित में है, ठीक है। उदग्र खंभे मतलब अपराइट एक खंभा यहाँ पे आपको दिख रहा है, एक खंभा यहाँ पे दिख रहा है, और इस पर अटैच मतलब इस पे अटैच किया जाता है। दृश्य पट्टी को आवश्यकता अनुसार क्लैंपों द्वारा ऊपर नीचे सरकाया जाता है। तो इसको क्या करते हैं हम लोग, ऊपर नीचे जैसा जरूरत हो उस हिसाब से कर सकते हैं। अब आसपास की दो दृश्य पट्टियों की ऊपरी सतह को लेवल उपकरण द्वारा ऐसे तलों पर सेट किया जाता है। तो इनको क्या करते हैं, ऐसे हम लोग लेवल पे सेट करते हैं जितनी हमको जरूरत पर हो, ठीक है। इन दोनों पट्टियों को मिलने वाले रे, रेखा सीवर पेदी की सत्य ढाल प्रदर्शित करें। तो इस पे क्या हो कि जो कि हम जब बोनिंग राड इस पे लगाएँगे ना तो उस ढाल हमारा जो है ना वो एक्चुअल में ढाल आए, ठीक है। इस प्रकार दो या दो से अधिक दृश्य पट्टियाँ सीवर की ढाल दर्शाते हुए खाई के आर पार स्थापित कर ली जाती है, ठीक है। तो या तो जितना लंबा आप लोग ले सकते हैं उस उतना लंबा आ, ले लीजिए। और एक चीज और है इसमें, ये कोई जरूरी नहीं है कि बहुत ही लंबाई दूरी पे कर लो, कम दूरी पे दो तीन लगा सकते हो, उससे ज्यादा भी लगा सकते हो, अगर नहीं है तो दो ही लगा सकते हो, क्योंकि इनके बीच में ना हम लोग यहाँ पर एक जो है आ, डोरी लगा देते हैं, ठीक है, एक रस्सी यहाँ पे बाँध देते हैं और इस रस्सी की आ, मदद से हम लोग क्या करते हैं, ये जो हमारा बोनिंग राड है आगे की तरफ खिसकाते चले जाते हैं, तब पर भी ये लेवल पूरा मेंटेन हो जाता है। ये बार बार उठाने और रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी दृश्य पट्टिका को, समझ रहे हो सभी लोग? ये पूरा स्टेप्स है इसके, क्लियर। आगे की हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे आगे की हम लोग यहाँ पे बात करें तो देखते हैं। चलिए अब हम लोग समझते हैं यहाँ पर boning rod, clear, boning rod समझते हैं। तो बोनिंग राड मैंने बता दिया, ये टी आकार होता है, ये आगे पीछे ये करता है एक तरह से, ठीक है। अब बोनिंग राड इसमें देखें तो दृश्य पट्टियों द्वारा प्रदर्शित ढाल को सीवर की पेंदी पर अंतरित करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बोनिंग राड, बोनिंग छड़ का प्रयोग किए जाते हैं। अब देखिए बोनिंग राड जो होता है ना, वो ऊपर लेवल वाले जो हमारे दृश्य पट्टी है उस पर सेट रहता है। अब भाई उसका जो ढाल कितना है, कितना लेवल होना चाहिए, वो नीचे क्या करता है, ट्रांसफर कर देता है, मतलब उसको चेक करने के लिए, ठीक है, चेक ट्रांसफर कर देते हैं, उस लेवल पे वो पाइप मेंटेन कर लिया जाता है, ठीक है। अब बोनिंग छड़ के शीर्ष पर एक क्रॉस पट्टी तथा तली पर एक लंब सू लगा रहता है। यह सू सीवर की पेदी पर सटीक टिक जाता है, ठीक है। तो उसके नीचे क्या होता है, एक सू लगा, सू मत, सू में देखो, सू में कुछ नहीं होता, इस तरह से इसे नुकीला भाग होता है, ठीक है, इस तरह से ऐसे नुकीला भाग होता है पाइप। मान लीजिए ये जो है बोनिंग राड हो गया, इसमें एक नुकीला पार्ट हो, ये इसको हम लोग बोलते हैं सू, क्या बोलते हैं इसको, सू बोलते हैं। तो सू जितने लोग नहीं जानते होंगे, ठीक है, देख लीजिए। बोनिंग छड़ को हम लोग ट्रेवलर, ट्रेवलर भी बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रेवलर भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए, तो ढाल रेखा को खाई में अंतरित करने के लिए दोनों दृश्य पट्टियों के मध्य एक डोरी तान दी जाती है। तो मैंने बताया ना कि दो दृश्य पट्टी क्या एक ऐसे है, एक दृश्य पट्टी ऐसे है, और इनके बीच में क्या किया जाता है, डोरी तान दिया जाता है, ठीक है। सीवर अब प्रारंभ बिंदु पर दृश्य पट्टी और सीवर पैदी के तले के अंतर के बराबर बोनिंग छड़ की ऊंचाई सेट कर ली जाती है। तो भैया बोनिंग छड़ जो इस पे लगाएँगे इस पर, ठीक है, ऐसे उसकी हम लोग ऊंचाई सेट कर लेंगे पहले से, ठीक है। अब बोनिंग छड़ को ऊपर खींची गई डोरी से सटाकर विभिन्न बिंदुओं पर सीवर का तल चेक करते जाते हैं। तो ये अब क्या करेंगे कि एक बार तो यहाँ पे सेट कर लिए स्टार्टिंग पे, फिर इसको हम लोग क्या करेंगे, आगे की ओर ऐसे बढ़ाते हुए ले जाएँगे और लेवल हम सेट करते चले जाएँगे कि ढलान कितना है। हो सकता है इधर से इधर से हम लोग इधर जा रहे हो तो ढलान नीचे की तरफ जा रहा हो, ठीक है, या ऊपर की तरफ ऊंचाई की तरफ बढ़ रहा हो, ठीक, ऐसा भी हो सकता है। क्लियर, समझ में आया सभी लोग को? चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर आगे समझते हैं नेक्स्ट स्टेप। तो ये मेन स्टेप तो ये था, दोनों स्टेप ज्यादातर पूछे जाते हैं और पूछा भी जा सकता है, ठीक है, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है और आप अपने से लिख भी सकते हो जितना मैंने बता दिया है, ठीक है। अब जो हम लोग स्टेप देखेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप्स नहीं है, वो बस आप ओरली समझ जाइए क्या क्या है, बट उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट थे मैंने बता दिया है।
ठीक है। तीसरे नंबर पे हम लोग यहाँ पे देखेंगे सीवर के लिए खाई खोदना, एक्सवेशन ऑफ ट्रेंच, ठीक है। तो इसमें क्या है, जब कुछ दूरी के लिए दृश्य पट्टिका स्थापित हो जाए तो खुदाई कार्य आरंभ कर दिया जाता है। तो हम लोग खुदाई कार्य उसमें चूने वगैरह गिरा लेते हैं, ठीक है। साधारणतः खुदाई मजदूरों द्वारा गैंती, गैंती मतलब समझ रहे हो कि जैसे फावड़ा जैसा ही रहता है, बट आ, इसका जो दोनों तरफ ऐसे पतले पतले पार्ट इसमें निकले रहते हैं, नुकीले, ठीक है। इससे खुदाई, इसको गैंती बोलते हैं। फावड़ा, फावड़ा सभी लोग जानते हैं, बड़ा सा होता है। बेलचा क्या होता है, बेलचा सभी लोग जानते हैं जी, इस तरह से ऐसे लगा रहता है और इस पे जो है इसे बना रहता है, इसको यहाँ पे हैंडल लगी होती है और ऐसे पकड़कर इस पे जो है ये मिट्टी फेंकने का काम करता है, निकाल कर ट्रेंच से, ठीक है। खाई की चौड़ाई सीवर पाइप के बाहरी व्यास से 30 से 40 सेंटीमीटर की, ये मेरे पूरा कॉन्सेप्ट बता दिया था जस्ट पिछले वाले हेडिंग में, ठीक है, रखी जाती है ताकि खाई में उतर कर कार्य किया जा सके। जो ये एक्स्ट्रा हम लोग ले रहे हैं ना पाइप से अधिक जो गैप, ठीक है, जो गैप ले रहे हैं उस इसलिए ले रहे हैं कि ताकि उसमें खड़े होकर कार्य कर सकें। भाई इतना हम लोग अगर डाया है पाइप का, देखो इतना डाया है और हम लोग यहाँ पर इतना खुदाई कर रहे हैं इसलिए कि इनके बीच में यहाँ पे खड़े होकर इसमें ज्वाइंट वगैरह लगा सके। क्लियर। एक चरण में 20 से 25 मीटर की लंबाई में खाई खोदी जाती है, तो एक कंटिन्यूअस क्या होता है, 20 से 25 मीटर में लंबाई में लोग खाई खोदते हैं, ठीक है। ये हमारा तीसरा स्टेप था। और चौथे स्टेप में हम लोग यहाँ पे बात करें तो भैया खाइयों की तख्ताबंदी करना, मतलब टिम्बरिंग फॉर ट्रेंचेस। तख्ताबंदी क्या चीज है, देखिए जब आप खाई इस तरह से खुदाई कर लोगे ना, अब आपने क्या किया, यहाँ पे इस तरह मिट्टी है पूरा, देखो इधर लेवल है, ग्राउंड लेवल। अब भैया अगर मिट्टी मुलायम रहेगी ना तो क्या होगा, ऐसे यहाँ से टूट कर और ऐसे इसमें पूरा गिर जाएगी, ठीक है, मिट्टी। तो इसको ना गिरने के लिए, रोकने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसमें कुछ अरेंजमेंट कर देते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, इसके अंदर इस तरह से एक लकड़ी का या फिर लोहे का पूरा इस पे जो है तख्ताबंदी कर देते हैं, मतलब चारों तरफ से घेर देते हैं, ठीक है। ब्लॉक कोई डाल देंगे, आप देखेंगे काम चलता रहता है जब यहाँ पर कोई खुदाई का या कुछ भी, तो यहाँ पे एक लोहे का पूरा ब्लॉक डाल दिया जाता है या लकड़ी का होता है, ठीक है, क्लियर। अब इसमें कह रहा है कि सामान्य मृदा में एक से डेढ़ मीटर तक अगर गहरी खोद रहे हो आप, तब तो कोई इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन इससे जब ज्यादा जाते हो तो ज्यादा नीचे हो जाता है, तो मिट्टी यहाँ से गिरने का पूरा डर बना रहता है और हो सकता है कि ढह जाए, गिर जाए उसमें, आ, कुछ लोगों को दब जाए उसमें, ये सारे नुकसान हो सकते हैं ना। तो इसलिए इसको हम लोग क्या करते हैं, तख्ताबंदी कर देते हैं, ठीक है, क्लियर। चलिए, परंतु नर्म मृदा वाली मृदा में यह गहरी खाइयों को ढह जाने को बचाने के लिए हम लोग तख्ताबंदी करना आवश्यक है। तख्ताबंदी समझ में आ गया क्या होता है? यही ज्यादातर कुछ नए टर्म है, वहां पे लोगों को कंफ्यूजन होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
खाइयों में पाइप बिछाना, तो हम ले, लेइंग ऑफ पाइप, ये सिंपल है, दोनों स्टेप्स आप कर सकते हो, इजीली लिख भी सकते हो अपने से। पाइपों को खाइयों में उतारना, तो कुछ नहीं है, पाइपों को खाई में उतारने से पहले हम लोग इनको अंदर से अच्छी तरह से साफ कर लेना चाहिए। तो अंदर से पूरी सफाई कर लो, उसके बाद ही पाइप उतारो, ठीक है। हल्के पाइपों को मजदूरों द्वारा उठाकर रस्सी बांधकर नीचे खाई में उतारा जाता है, और अगर भारी पाइप है तो क्रेन की मदद से क्या करते हैं हम लोग, क्रेन की मदद से उसको हम लोग ट्रेंच में, उसको हम लोग क्या करते हैं, ट्रंच, ट्रंच में फिर या खाई में, खाई में उतारते हैं, ठीक, क्लियर, खाई में उतारते हैं, ठीक है, क्रेन की मदद से, क्लियर। चलिए आगे हम लोग देखेंगे, इसमें बी नंबर बेडिंग है, संस्तरण है, तो ये सब पूछते हैं, ये भी ज्यादा पता पूछा जाता है। तो नर्म मृदा में जहां सीवर पाइपलाइन के नीचे धंस जाने की संभावना, बेडिंग का मतलब यहाँ पे यह है कि जो उसका जहां पे पाइप बिछा रहे हैं उसके नीचे का जो बेड है, जैसे आप बिस्तर पर लेटते हो तो बेड है, उसी तरह पाइप भी लेटेगा तो उसका भी बेड होगा। तो उस पे, आ, पाइप बिछाने से पहले हम लोग देख लेते हैं क्या बेड तैयार है कि नहीं, ठीक है। तो जब नहीं तैयार रहेगा उसमें हम कुछ अरेंजमेंट कर लेंगे। देखो तो अगर धंसने की कुछ संभावना रहेगी तो पाइप के नीचे हम लोग क्या करेंगे, 10 से 10 सेंटीमीटर से 15 सेंटीमीटर मोटी सीमेंट कंक्रीट डाल देंगे, उसके बाद पाइप बिछाएंगे। पाइप बिछाते समय पाइप का साकिट सिरा प्रवाह की दिशा socket ending facing the flow में रखा जाता है और कार्य नीचे से ऊपर की ओर शुरू किया जाता है। तो भैया इनका साकिट का सिरा का मतलब है कि प्रवाह की दिशा में रखिए। दो होते मैंने बताया था, तो उनके बीच में आपस में जो एंट्री करते हैं, ये जॉइंट वाले पूरा होता है, सॉकेट किसको कहते ही है, ठीक है। तो वहां पे आप लोग जरूर देखे होंगे, जो लोग नहीं देखे होंगे जाके देखना, इसीलिए मैं हर एक चीज पहले से पढ़ा देता हूं ताकि जब आगे पढ़ाऊं तो वो चीज आपको समझ में आए, ठीक है। चलिए अगला स्टेप देखिए, तो यहाँ पर सीवर पाइपों में जोड़ लगाना, ज्वाइंटिंग ऑफ पाइप, ठीक है। तो ये जो हम लोग वाटर सप्लाई वाला ज्वाइंट लगाए हैं ना, वाटर सप्लाई वाला, तो वो जाके ज्वाइंट वहां पे पूरा देख सकते हो, वाटर सप्लाई ज्वाइंट, तो सेम इसी जैसा लगेगा, ठीक है, वही जाके वहां पे देख लेना, क्लियर। तो एक पाइप ठीक ढंग से लग जाने के बाद दूसरी पाइप बिछाया जाता है। इस प्रकार पाइप बिछाकर एक खंड की लंबाई पूरी कर ली जाती है। तो पाइप पूरा बिछा लेंगे, ज्वाइंट अभी नहीं लगाएंगे। एक खंड के पाइप जब ठीक स्थित तथा ढाल में रख दिए जाएं तो पाइपों को जोड़ लगाए जाते हैं। तो जब एक स्थिति में पूरा रख दिए जाएंगे तब हम लोग क्या करेंगे, जोड़ लगाएंगे। कम व्यास के सीवर पाइप के लिए हम लोग क्या करेंगे, सॉकेट एंड स्पाइगॉट विधि से जोड़ लगाएंगे। अब ये, ये विधि क्या है, ये सभी विधि हमने सचित्र वर्णन किया है पूरा फिगर के साथ, ठीक है। वीडियोस हैं प्लेलिस्ट में, इसी में, इसी वेस्ट वाटर में ही। बड़े व्यास के कंक्रीट पाइपों को कॉलर ज्वाइंट द्वारा जोड़ा जाता है। जहां सीवर लाइन के नीचे धंस जाने की संभावना रहती है वहां पर फ्लेक्सिबल ज्वाइंट लगाया जाता है। क्लियर, समझ गए। ये वाला नोट्स जिसके पास नहीं होगा ना, जो ये पढ़ा रहा हूं, तो ये नोट्स मैं खुद सेंड कर दूंगा, आप लोग धैर्य रखिएगा, सबके पास चला जाएगा जो लोग हमसे नोट्स परचेज किए होंगे, ठीक है, उनके पास, ठीक है। चलिए आगे की हम लोग इसमें देखते हैं, आगे जो है नेक्स्ट स्टेप क्या है, तो ज्वाइंट तो लग ही जाएगा। टेस्टिंग ऑफ सीवर तो ओल्ड नोट्स में देख लीजिए, जो हमारा पुराना नोट्स है जिसमें सभी टॉपिक्स हैं लगभग, ये सब रिमेनिंग नोट्स ले रहे हैं। जो मेन नोट्स है उसमें ये वो हमारा है, उससे मैं पढ़ाया था, तो वहां से देखेंगे और इस वीडियो हमने बना भी दिया है, ठीक है, पहले ही। चलिए, खाई को पाटना, खाई को पाटना का मतलब यहाँ पे क्या है कि जो हम खाई खुदाई किए थे, अब पाइप हमने बिछा दिया, पाइप बिछाने के बाद भैया उसमें मिट्टी भी तो भरोगे, तो वही बैक फिलिंग ऑफ ट्रेंचेज। तो सीवर लाइन का परीक्षण करने तथा संतोषजनक पाए जाने के पश्चात उसके बाद खाइयों को मिट्टी में पाटने का कार्य किया जाता है। पाइप के ऊपर भूमितल तक खाई में मिट्टी की भराई 15 सेंटीमीटर की परतों में की जाती है। तो हम लोग क्या करते हैं कि 15-15 सेंटीमीटर की परत में हम लोग खाई भरते हैं। अब खाई रहेगा ही, जाहिर सी बात है, क्योंकि मैंने हम लोग एक्स्ट्रा खुदाई किए थे यहाँ साइड साइड पर, भैया इसमें मिट्टी तो भरोगे ही ना, ठीक है। और खाई के में निकाली गई मिट्टी को पुनः खाई भरने में काम आता है, दूसरी मिट्टी नहीं भरेंगे, वही मिट्टी भरेंगे ताकि अच्छे से कंपैक्ट हो जाए। प्रत्येक परत पर पानी डालकर, तो जैसे जैसे 15-15 सेंटीमीटर में भरे जाएंगे उसमें पानी छिड़क छिड़क कर कुटाई भी करेंगे, मतलब दुर्मुस से उसको कूटेंगे, ठीक है। मिट्टी की भराई भूमितल से कुछ ऊपर तक रखी जाती है। तो जैसे मान लीजिए हमने क्या किया, इधर मिट्टी पूरा भर दिया इतने लेवल में, ठीक है, पूरा मिट्टी भर दिया इस तरह से, पूरा भरा है मिट्टी, ठीक है। अब इनको क्या किया जाता है कि भूमितल से कुछ ऊपर तक भी रखा जाता है ताकि यातायात से क्या हो, दबेंगे, तो ऐसे थोड़ा सा इनको उठा दिया जाता है जहां पे, ठीक है, इस तरह से। मान लीजिए ग्राउंड लेवल इतना है तो इनको थोड़ा सा ऊपर उठाया जाए। क्या होगा कि जब गाड़ी उड़ी चलेगी धीरे धीरे कॉम्पैक्ट होगा, नीचे बैठेगा ही, ठीक है। इसकी वजह से क्या किया जाता है, इनको थोड़ा सा ऊपर उठा दिया जाता है। तो ये था हमारा जो है ये पूरा टेन चैप्टर। तो यहाँ पर टेन चैप्टर जाके कंप्लीट होता है। अब अब नेक्स्ट चैप्टर हम आपको वीडियो तुरंत आपको देखेंगे, प्लेलिस्ट मिल जाएगा, नहीं तो हम बनाकर भी डालने वाले हैं, ठीक है, कुछ ही देर में, ठीक, क्लियर, तो वो डल जाएगा, क्लियर। तो अभी दो दो चार चार वीडियो करके डालेंगे, जैसे रिकॉर्ड होता रहेगा वीडियो डालते रहेंगे, ओके। चलिए तो फिर क्लास को एंड करते हैं इधर, क्लियर है, चलिए।